आखिर क्यों होंडा की एक्टिवा सीरीज इतनी ज़्यादा फेमस है इंडिया के अंदर और इतनी टॉप सेलिंग स्कूटर है? क्या ये सिर्फ एक नाम है या फिर कुछ काम की भी चीज़ है एक्टिवा? चलिए बात करते हैं इसी के बारे में।
Please subscribe for more information.
ये बात आपको बतानी ज़रूरी नहीं है कि होंडा इंडिया की टॉप सेलिंग स्कूटर को बनाता है, जिसका नाम है Activa 6G। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Activa 6G की, जो कि इंडिया की बेस्ट टॉप सेलिंग स्कूटर है। सेकंड नंबर पे हालांकि जुपिटर आ जाए, लेकिन वो दूर दूर तक नहीं आता। इकलौती ऐसी स्कूटर है, इकलौता ऐसी स्कूटर है, सॉरी ऐसा स्कूटर है जिसने स्प्लेंडर की मार्केट को भी रिड्यूस कर दिया था, मतलब स्प्लेंडर को भी पीछे छोड़ रखा है। जी हाँ, हीरो की स्प्लेंडर वैसे ही टू व्हीलर में टॉप सेलिंग बाइक थी, लेकिन उसने बाइक को तो पीछे छोड़ा ही छोड़ा, साथ में उस स्कूट बाइक को मतलब टोटली पीछे छोड़ दिया। सेलिंग के मामले में स्कूटर ने बाइक को पीछे छोड़ दिया, ये आप कह सकते हो। हालांकि कुछ लोग इसे स्कूटी कहते हैं, लेकिन एक दरअसल एक फैक्ट है कि कंपनी से आज भी स्कूटर ही कहती है दोस्तों, तो आप स्कूटी मत कहा कीजिए, अच्छा नहीं लगता सुनने में। आपने इसकी लड़की वाली फीलिंग बना दी स्कूटी को ले ले बोल बोल के, कंपनी और हर कोई इसे आज भी स्कूटर कहता है, गियरलेस स्कूटर कहते हैं। देखिए इसकी जो बात है ना, वो नाम है तो सही नाम भाई, लेकिन नाम बनाने में लगता है टाइम और लगता है दाम। भले ही इसका रेट महंगा है दो तीन हज़ार रुपये हर मार्केट से, मतलब जुपिटर से भी आपको दो तीन हज़ार रुपये महंगी ही पड़ेगी, लेकिन इसके अंदर खास क्या है, इसके इंजन में। हालांकि 110 सीसी के इंजन है सारी गाड़ियों के, लेकिन 110 सीसी के अंदर क्या है ना, 110 सीसी मत कहो उसे सिर्फ, जैसे मानकर चलो, मैं आपको कैसे उदाहरण दूं, जैसे मानकर चलो कि एप्पल का भी 12 मेगापिक्सल कैमरा और सैमसंग का भी 12 मेगापिक्सल कैमरा है, और आपके मान के चलो रेडमी के नोट का या फिर रेडमी एम आई का भी 12 मेगापिक्सल कैमरा है, तो अब आप, आप खुद हिसाब लगा लो कि कौन सा कैमरा ज़्यादा बढ़िया रहेगा, सैमसंग का, रेडमी का या एप्पल का 12 मेगापिक्सल। तो सिंपल सी बात है, रेडमी के 12 मेगापिक्सल से सैमसंग का 12 मेगापिक्सल बहुत अच्छा होगा, और सैमसंग के 12 मेगापिक्सल से एप्पल का 12 मेगापिक्सल बहुत ज़्यादा अच्छा होगा कैमरा। उसी हिसाब से दूसरे 110 स्कूटर के मुकाबले एक्टिवा का 110 स्कूटर का सीसी है, लेकिन इसके जो ब्रेक हॉर्स पावर है और जो पिकअप है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि इसका थ्रस्ट बहुत ज़्यादा है गाड़ी के अंदर, और इसकी जो माइलेज है वो भी ज़्यादा है, क्योंकि ये होंडा की जापानीज़ टेक्नोलॉजी है और इस वजह से इसके अंदर इको टेक्नोलॉजी लगाई गई है, यानी कि होंडा की इको टेक्नोलॉजी लगाई गई है, और साथ में ट्यूबलेस टायर के साथ में मेटल बॉडी के कॉम्बिनेशन के साथ में। देखो पहली वजह इसकी परफॉर्मेंस नहीं है दोस्तों, पहली वजह स्कूटर की मेटल बॉडी है। जी हाँ, सबसे पहली वजह जो है वो मेटल बॉडी है, सेकंड वजह इसकी बिकने की है इसका नाम, और तीसरी वजह है जो नाम इसने बनाया अपने इंजन के दम पर। इसके इंजन में वाकई में थोड़ा दम है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ही दम है बाकी स्कूटर के मुकाबले। एक तो ये ज़मीन से चिपक कर चलती है, अगर आप रेस भी दोगे तो हाईवे वगैरह पे चिपक के चलेगी। ब्रेकिंग सिस्टम काफ़ी अच्छे हैं, बेहतरीन है, स्मूथ इंजन रहता है, कोई तकलीफ नहीं होती, सर्विसिंग बहुत ईजी हो जाती है। तो इस कुछ गिनी चुनी वजह से Activa 6G top selling scooter है इंडिया की। अब जिन लोगों को ये वीडियो पसंद आ गई है वो एक काम करें, वीडियो को लाइक करें, हमें पता लग जाएगा कि आपको पसंद आ गई है, और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आपको पास, आपके पास समय से पहले पहुंच जाए। तो बाय बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली।